अपना पता, अपना नंबर, जिला यह जरूर लिख के जाएंगे, क्योंकि इसी पर NIIT वाले भाइयों का काम हो रहा है और होगा।
नमस्कार, मैं हूं उपेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं live Bihar news. मैं अभी मौजूद हूं पटना के गर्दनी बाग धरना स्थल पर, जहां पर मैं वो तस्वीर दिखा दूं कि बिहार कंप्यूटर शिक्षक वेलफेयर एसोसिएशन के जो कंप्यूटर शिक्षक है पटना के गर्दनी बाग धरना स्थल पर मौजूद है।
इसलिए आज अगर NIIT वाले हमारे जो भी भाई लोग आए हैं वो अपना सारा डेटा यहाँ लिख कर ही जाएं, ताकि बाद में हम लोग उनसे संपर्क करें और होली के बाद एक लिस्ट बना के गवर्नमेंट को दें।
मैं वो तस्वीर दिखा दूं कि आप कितनी संख्या में मौजूद है। जो शिक्षक है कंप्यूटर शिक्षक, इनका कहना है कि 2008 से इनकी नियुक्ति हुई थी और 2017 में इनको हटा दिया गया है। इनकी नियुक्ति माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में की गई थी। तमाम सभी शिक्षकगण है, बिहार के तमाम जिले से आए हैं।
अब बाकी हमारे दोस्तों को निराश होने, हमारे भाइयों को निराश होने की आवश्यकता नहीं है।
वो तस्वीर देखिए किस तरह से लगातार धरना पर बैठे हुए आवाज उठा रहे हैं। इनकी मांग है कि हमें अस्थायी किया जाए।
यह
लगातार अपने साथियों को संबोधित कर रहे हैं और हमारे साथ बात करने के लिए इस शिक्षक जो कंप्यूटर शिक्षक के अध्यक्ष महोदय हैं, उनसे बात करेंगे।
ऐसा तीर हमारे पास आया है कि इस तीर को लगाकर साथ में जब भी हम इन सारे
धन्यवाद सर।
क्या मांग है आप?
हमारी मुख्य मांग एक मांग है सेवा स्थायी समायोजन।
अपने हम सारे डेटा को, हमारे जो जो भाई हैं, चाहे वो एडुकॉम से हैं, चाहे पियर्सन से हैं, चाहे कॉम्पुकॉम से हैं, चाहे ILS से, अगर ये अब यह डेटा भी अगर हम अपना जो है हमने बाकायदे कानून विदों से राय ले
हम लोगों ने इससे पूर्व भी 930 दिनों तक लगातार यहीं इसी गर्दनी बाग में धरना देने का काम किया था और जिसके फलस्वरूप शिक्षा विभाग के द्वारा एक फाइल बनाई गई थी, योजना 19/118
थोड़ा सा इधर घूमिए, ये यहाँ है इधर, हाँ बोलिए।
रखी है, इस पर अच्छा खासा समय दिया है और विश्वास नहीं मानेंगे हमारे परिचय के माननीय न्यायाधीश गण हैं, हमने उनसे भी राय लिया
19/118 जिसको विधि और वित्त विभाग से भी सहमति प्राप्त हो चुकी थी, चूंकि तत्कालीन शिक्षा मंत्री विधि मंत्री भी थे और शिक्षा विभाग ने जो है अभी तक वह फाइल लंबित करके रखा है और उसी को लागू करने के लिए, पुनः जो है बहाल करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पर एक दिवसीय धरना का आयोजन किया है, ताकि सरकार हमारी मांग को जल्द से जल्द पूरा करे और बिहार में कंप्यूटर शिक्षा संचालित हो सके।
और उनका भी यही कहना है कि यह जो निर्णय आया है ऐसा सेम निर्णय आप लोगों के केस में भी आ जाएगा, इसके लिए आप निश्चिंत रहें। सरकार को समायोजन का ऑर्डर मिल ही जाएगा और उनको करना है। हमने कहा बहुत अच्छी बात है। तो सबसे पहले कोई भ्रम की स्थिति न रखें। अभी शुरुआत में NIIT के जो हमारे बंधन हैं उनका ही लिस्ट बना के गवर्नमेंट को सौंपा जाएगा।
पूरे बिहार में कंप्यूटर शिक्षा 3 सालों से, करीब 4 साल हो गए, 4 सालों से बंद है, जिसमें करोड़ों छात्र छात्राएं बिना कंप्यूटर शिक्षा के वो पास आउट कर गए।
अब वह जब उनका काम बढ़ेगा उन सौंप दिया जाएगा, बाकी जो रसाकसी की जरूरत होगी वहां पर जो काम हम लोग यहाँ कर रहे हैं ठीक उसी काम की आवश्यकता है।
ऑनलाइन के ज़माने में आप सोच सकते हैं कि उनका क्या नुकसान हुआ होगा और हमारा जॉब चल जाने के कारण हमारी आर्थिक स्थिति दयनीय हो गई। 1832 परिवार जो है आर्थिक
वहां चढ़ के गवर्नमेंट को बार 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 जी हाउस में कोर्ट से उठवाइए वगैरह वगैरह, कहने का मतलब रोड से लेके सदन तक प्रेशर बनाइए।
नहीं, मेरा सवाल है आपसे कि माध्यमिक शिक्षा जो माध्यमिक स्कूल और उच्च माध्यमिक स्कूलों में जो नियुक्ति हुई थी वो कब हुई थी?
और तब भी नहीं होता है तो
2008 से नियुक्ति चालू हुई
कब थे आप?
अभी रास्ता और भी है।
और 2017 5 सितंबर 2017 को शिक्षक दिवस के दिन हम लोगों
रास्ता क्या है? कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट।
अभी जो मुख्य मांग क्या है आप लोगों
को बाहर होना पड़ा।
कोर्ट ने जो आदेश दिया उसका पालन नहीं हो पा
अभी मुख्य मांग हमारा एक ही मांग है, शुरू से ही सेवा स्थायी समायोजन,
की?
रहा है तो कहाँ जाएंगे?
अस्थाई मांग है,
हाँ
कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में।
अस्थाई करने की।
स्थायी करने की, ताकि जो है हम लोग अपना जो है सेवा दे सकें
तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में जाएंगे तो एक साफ सुथरा
कितने दिन से प्रोटेस्ट आप
विद्यालय में।
फैसला भी
लोग कर रहे हैं?
हम लोग पिछला जो प्रोटेस्ट हुआ, हम लोग सेवा कार्य में रहते हुए 22 अगस्त 2017 से धरना शुरू किए थे यहाँ पे, और जो है कोरोना काल में 930 दिनों तक मैंने कंटिन्यू धरना हम लोगों ने दिया।
आ जाएगा अगर गवर्नमेंट नहीं मानती है तो। अगर गवर्नमेंट इसको मान लेती है तो ठीक है। तो अब मैं बताना चाहता हूं कि इस
इसके लिए कभी उच्च अधिकारी या कहीं मंत्री से
हाँ,
व्यवस्था में यह जो
मिले?
हम लोगों ने मुख्यमंत्री सचिवालय से वार्ता किए, हम लोग जो है
हुआ है उसमें 400 देने के बाद बाकी
क्या बताया गया?
मंत्री महोदय से बात किए,
1432 लोग,
क्या बताया गया?
प्रधान सचिव महोदय से बात किए। उन्होंने कहा, आश्वासन दिया कि आप लोगों का काम हो रहा है, फाइल बनी है, फाइल बना भी, हम लोग देखे भी फाइल को, और जो है यहाँ तक है कि फाइल कंप्लीट होने के बाद अभी तक उसको लंबित रखा गया।
1832 थे हम लोग सभी लोग। और हम तो शुरू से ही कहते हैं, हमने कभी कभी ऐसा नहीं कहा है कि ना भैया आप NIIT से हैं, आप एडुकॉम से हैं, हम पियर्सन से हैं, हम ILSS से हैं, हम शंभू
कोरोना आ गया।
अब आगे क्या रणनीति होगा?
ऐसा मैंने कभी नहीं कहा है।
अब आगे की रणनीति हमारी है कि सरकार को हम आईना दिखाएंगे और जब तक हमारी मांग पूरी नहीं होगी तब तक हम आंदोलनरत रहेंगे,
हमने हमेशा कहा है 1832। तो अगर 400 शिक्षकों का डाटा जा रहा है तो बाकी
प्रोटेस्ट करेंगे।
प्रोटेस्ट करेंगे।
1400 का कैसे व्यवस्था हो, इस पर विचार करने के लिए आपको बुलाया।
देखिए, जब तक इनकी मांग पूरी नहीं होगी प्रोटेस्ट करते रहेंगे। इनके हम साथी जो है इनसे हम जानेंगे। हमारे साथ ये भी बात करने के लिए एक सवाल है आपसे कि माध्यमिक शिक्षक है, उच्च माध्यमिक के जो कंप्यूटर शिक्षक है, तमाम आप लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, कहीं इसके लिए कई उच्च अधिकारी से बात करने का कोशिश की?
जी बोला जाए। जी मतलब मैं गिनती नहीं कर सकता हूं, मुझे लगता है कि 100 बार हमने उच्च अधिकारी से भी बात की है, 100 बार हमने शिक्षा मंत्री से मुलाकात की है और असंख्यों बार हमने विभिन्न पदाधिकारियों से बातचीत की है। तो करने के उपरांत जो है, पहले तो पूर्व में सदन में भी जवाब दे दिया गया, सदन में कहा गया, पूर्व के सदन में माननीय शिक्षा मंत्री श्री कृष्णनंदन वर्मा ने यह बात कही है कि आप जो है, हम इन कंप्यूटर शिक्षकों के लिए फाइल बनाया है, हमने विधि विभाग से राय ली है, विधि विभाग का राय पॉजिटिव आया है, हम वित्त विभाग में गए हैं, हम वित्त विभाग से भी वित्त विभाग से भी कंसेंट आ गया है, इन सभी को मिला के हम लोग आगे इन लोगों को बहाल करेंगे।
कितने दिन पहले की बात है?
सर बस पिछले साल का जो ये था बजट सत्र था, उसमें माननीय कृष्णनंदन वर्मा जी ने कहा था, लेकिन उसके बावजूद जो है कोई एक्शन नहीं हो पाया और दुर्भाग्यवश हम लोग फिर से रोड पे हैं।
कोई एक्शन नहीं लिया गया। अब आगे आप लोग का रणनीति क्या होगा?
आगे रणनीति यही होगी कि हम लोग अपने दम पर प्रयास के साथ ही, चूंकि प्रयास ही करने से होता है, और हम प्रयासरत हैं कि किसी भी तरीके से हम कंप्यूटर शिक्षक पुनः विद्यालयों में जाएं।
देखिए, हमारे साथ जो कंप्यूटर शिक्षक है, महिला शिक्षक भी हैं यहाँ, उनसे भी हम बात करने का कोशिश करेंगे कि आखिर कितने दिन से ये बैठी हुई है और 2017 से कहा जा रहा है कि 2017 से हटा दिया गया है। हमारे साथ महिला शिक्षक है, इनसे हम बात करेंगे। कंप्यूटर शिक्षक है, कहाँ से आई हैं आप?
किशनगंज जिला से।
किशनगंज से। कब आपकी नियुक्ति हुई?
2013 में, 12 में, सॉरी 12 में हो गई थी जी।
12 में। कितने दिन तक जॉब किया?
हम लोग 5 साल किए।
कब हटाया गया?
17 में हटा गया 5 सितंबर को।
हटाने से पहले कोई नोटिस दी गई?
कोई नोटिस नहीं था सर।
कोई नोटिस नहीं दी गई थी, फिर कैसे आपको हटा दिया गया?
बोला गया कि आप लोग कंपनी की तरफ से हैं, आप लोगों को ऐसे ही रखा गया था, 5 साल पे कॉन्ट्रैक्ट पे ही था,
कि जब आपकी नियुक्ति हुई थी कितने दिन के कॉन्ट्रैक्ट थी?
5 साल के लिए ही हुई थी। लेकिन लेकिन ऐसा सरकार का, चूँकि हम लोग कंपनी के द्वारा बहाल हुए थे, लेकिन हम लोग सरकारी काम भी करते थे, वहाँ के HM भी हमको अपने काम में इन्वॉल्व रखे थे। और बार बार ये बोला जाता था, जैसे DO office से या कहीं से भी आता था तो बोला था नहीं इन लोगों को तो परमानेंट कर ही दिया जाएगा, इन लोगों के बिना काम ही नहीं हो पाएगी, ये लोग कंप्यूटर से हैं तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि सारा डाटा तो कंप्यूटराइज था पूरा। लेकिन बाद में फिर हटा दी गई जिस दिन, मतलब अब क्या किया जाए, सरकार का ये अपना पॉलिसी था कि 5 साल काम ले लेना है, इसके बाद काम हो जाएगा, इन लोगों को हटा दिया जाए।
अभी आपकी मुख्य मांग क्या है?
मेरी मुख्य मांग क्या है, मेरी है कि हम लोग को समायोजन किया जाए, उसी विद्यालय में पुनः लिया जाए, कोई ऐसी व्यवस्था की जाए जहां हम लोगों को ये किया जाए, अस्थायी किया जाए।
अस्थायी किया जाए, अच्छा देखिए, जिस तरह से बिहार में लगातार अगर हम बात करें पटना गर्दनीबाग धरना स्थल को, तो कहीं शिक्षक जो हैं कंप्यूटर शिक्षक धरना पर बैठे हुए हैं, तो कभी छात्र प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो कहीं मेरिट अभ्यर्थी प्रोटेस्ट कर रहे हैं। लगातार पटना के गर्दनीबाग धरना स्थल पर प्रोटेस्ट देखने को मिल रहा है। कई लोग आ रहे हैं, अपनी मांग को लेकर यहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और आज फिर पटना के गर्दनीबाग धरना स्थल पर बिहार जो कंप्यूटर शिक्षक है, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक में इनकी नियुक्ति हुई थी 2018 में, और कई लोगों की 2012 में, 2008 में और 2012 में, 17 में सभी लोगों को हटा दिया गया। अब इनकी मांग है कि अस्थायी किया जाए। अस्थायी करने को लेकर पटना के गर्दनीबाग धरना स्थल पर बैठे हुए हैं और अपनी मांग कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और इनके साफ तौर से कहना है कि अगर हमारी मांग पूरी नहीं होती है तो लगातार प्रोटेस्ट करते रहेंगे। ऐसे तमाम खबरें देखने के लिए आप देखते रहे live bihar news.